आपको केश चंदर सेकर राव की बेटी का बला करना हो तो आप भी आरेस को वोट दीजिए लेकिन मेरी बात ध्यान से सुनियेगा अगर आपको अपने बेटे का अपनी बेटी का अपने पोते का अपनी पोती का अपने नाते का अपनी नाती का अगर आपको अपने परिवार के बच्चों का बला करना है तो आप भोट बाजबा को दीजिए उस प्रकार का ही नया उमंक से एक नया सावेरे का दिशा में पूरे भारत को चलना चाहिए करांती के मार्क पर इसलिए कि आजाद हुए हम भारत 75 साल गुजर गए 75 साल कोई कम समय नहीं होता है दुनिया बर में कही देश है जो हमारे सामने ही कहां से कहां पूँच गया जैसा कि साउथ कोरिया है जैपान है सिंगापूर है मलेश्या है हमारे से जियागरिफिकली कनेक्टड है हिमालाय के उस फार में चीन है आज चीन का किस्त, एक समय में चीन हम से गरीब थे, 1982 तक, उसके आज का चैना कहा है और हम कहा है, चलंगाना के जैसे छोटे से राज में, कम समय में, नया नवेल राज में, खिसानों के भलाई के लिए सब कुछ किया जा सकता है, ये स्कीम चलंगाना में 5-6 साल से जब चल र महारास्टर में क्यों नहीं, किसान भाईयों, हम जब तक एकत्रित ना हो, हमारा समश्य का कोई समधान नहीं निकलेगा, बड़ा दुक होता है, इतने धनवान महारास्टर राज में, किसान का आत्मा अच्या रोज का 8 का, 7 का, 9 का, 10 का अंकड़ा में जाता है, क्या ये हमा पाटी को कड़ा करे, तब जाके हमारा बिल्कुल समश्य सुलच सकता है, इसमें मुझे कोई शेक नहीं, तेलंगान राज में वहाँ लोगों ने तेलंगान राज भी राप्त किया, इकटे होके लड़के, उसके बाद में किसान सरकार बनाया, बाल के जिने सर बता दिया हम किसान, कोई पूचने वाला नहीं है उनको, दस नहीं, पंदरा मोटर भी लगाओ, उसमें भी कोई पूचता नहीं है, किसान को जब फ्री बिजली देते हैं, फ्री दे देते हैं, दिल से दे देते हैं, चुनाव के लिए वोटों के लिए नहीं देते, वोटों के समय में न बीमा कर दिया है पूरा बीमा का प्रीमियम सरकार ही बरता है पांच लाग रुपे उनका क्रिया करम से पहले उनके गर में पहुंच जाता है